टिकट बंटवारे के बाद भाजपा कांग्रेस की बड़ी चुनौतियाँ, विवादों में बड़ा नेताओं का ब्लड प्रेशर, हॉट सीटों के बदलते समीकरण से साँसें ऊपर नीचे। होली के साथ रंग बिरंगा फागुन का महीना बीत गया है। चैत्र माह की दस्तक के साथ दोनों दल सियासी बुखार की चपेट में हैं। राजनीतिक रणनीतिकार नब्ज पकड़े हुए हैं, लेकिन ठीक से इलाज नहीं हो पा रहा है। किसी की भी हालत गंभीर नहीं है। पूरे राजस्थान में एक ही सवाल, क्या पिछले दो बार से अपना खाता नहीं खोल पाने से असहनीय पीड़ा झेल रही कांग्रेस को इस बार दर्द से मुक्ति मिलेगी? खाता खुलेगा क्या? भाजपा हैट्रिक मार पाएगी क्या? और एक खास सवाल, क्या राजस्थान का चुनाव हर बार की तरह है? राजस्थान और यहाँ राजनीति का हेल्थ बुलेटिन कुछ संकेत देता है, इसे कुछ यूँ समझते हैं पहले संक्षेप में। भाजपा की हालत अभी स्थिर है, लेकिन चुरू, बाड़मेर, श्री गंगानगर, झुंझुनू, नागौर, दौसा, सवाई माधोपुर, टोंक, सीकर सहित कई सीटों पर राजनीतिक बेचैनी अभी भी बनी हुई है। इससे पार्टी और प्रत्याशियों की साँसें ऊपर नीचे हो रही हैं। कांग्रेस में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी हुई है, हालाँकि कुछ राहत दिख रही है। कुछ जगहों पर एंटीबायोटिक दवाएँ असर कर रही हैं। फ़िलहाल सभी महत्वपूर्ण पैरामीटर स्थिर हैं। कोटा, राजसमंद, जयपुर, जयपुर ग्रामीण, पाली, उदयपुर, अजमेर जैसी सीटों पर संक्रमण नियंत्रण से बाहर है। ऐसे में अभी कुछ भी ठीक से कहा नहीं जा सकता। अन्य दलों में आरएलपी और सीपीआई लू के शिकार हैं। गठबंधन की वजह से वेंटिलेटर पर आ गए हैं, लेकिन सेहत में कितना सुधार होगा अभी देखना होगा। अब समझते हैं कि सीट पर क्या हालत और क्या चुनौती। क्या ये चुनाव हर बार जैसा ही है? नहीं, हर बार की तुलना में इस बार चुनाव बेहद रोचक हो गया है। इसका मुख्य कारण कांग्रेस की रणनीति है। पार्टी ने सभी नए चेहरे मैदान में उतारे हैं। कांग्रेस से ब्राह्मण नाराज़ हो रहे थे तो आखिर में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी को भीलवाड़ा से उतार कर शिकायत दूर करने का प्रयास किया। दोनों ही प्रमुख पार्टियों ने सात सीटों पर आमने सामने जाट समाज से ही प्रत्याशी उतारे हैं। क्या कांग्रेस के लिए माहौल अच्छा कहा जा सकता है? नहीं। कांग्रेस की शुरुआती तैयारी और रणनीति दोनों प्रभावित कर रही थी। बाद में राजसमंद व जयपुर के प्रत्याशियों के टिकट लौटाने से सवाल खड़े हो गए कि प्रत्याशियों को विश्वास में लिया भी गया था या नहीं। दोनों सीटों पर नए प्रत्याशी उतारने पड़े। फिर तो भाजपा के लिए अच्छा संकेत है। नहीं, भाजपा दो बार से लगातार क्लीन स्वीप कर रही है। इस बार पार्टी में कई जगह स्थितियाँ खराब हैं। आरएलपी और सीपीआई का कांग्रेस से गठबंधन भाजपा के लिए चुनौती है। उधर आदिवासी दल बीएपी से बातचीत चल रही है। भाजपा के कई नेता बागी हो गए हैं। इनमें चुरू से राहुल कस्वां तो पार्टी छोड़कर कांग्रेस में आ गए और टिकट ले आए। बाड़मेर, जैसलमेर में निर्दलीय रविंद्र सिंह भाटी केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी के लिए चुनौती बन गए हैं। जोधपुर में भी गजेंद्र सिंह शेखावत के सामने पहली जैसी स्थिति नहीं है। चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा क्या है? राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे छोड़ दें तो राजस्थान के स्तर पर भाजपा के पास एक आध मुद्दे ही हैं। पेपर लीक प्रकरणों में चल रही धरपकड़ के आधार पर पिछली कांग्रेस सरकार को निशाना बनाया जा रहा है। भाजपा प्रत्याशी पूरी तरह से नरेंद्र मोदी और देश के लिए उनकी ओर से किए जा रहे भविष्य के वादों के सहारे है। राम मंदिर, कश्मीर से धारा 370 हटाने जैसे मुद्दे ही उनके लिए निर्णायक हैं। इधर कांग्रेस ज़रूर राजस्थान के मुद्दों पर भाजपा की भजनलाल सरकार को घेरने में लगी है। कांग्रेस के नेता प्रदेश की सरकार को हर निर्णय के लिए आला कमान की ओर देखने, कांग्रेस राजस्थान में पेट्रोल डीजल के दाम पड़ोसी राज्यों के जैसे नहीं कर पाने और ईआरसीपी के मूल स्वरूप को छेड़छाड़ करने के आरोपों के सहारे घेर रही हैं।
वहीं कांग्रेस विपक्ष को दबाने के लिए ईडी, सीबीआई का इस्तेमाल करने, बढ़ती महँगाई व बेरोजगारी को काबू नहीं कर पाने सहित राष्ट्रीय मुद्दों पर मोदी की विफलताओं को भी मुद्दा बना रही है। क्या विपक्ष आक्रामक है, भाजपा को घेर पा रहा है? नहीं। कांग्रेस की ऐसी कोई रणनीति नज़र नहीं आ रही है। पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का फोकस जालोर सिरोही सीट है। हालाँकि वे राजस्थान में भी दौरे कर रहे हैं, बाकी नेताओं की अभी खास सक्रियता नहीं दिखी है। कांग्रेस आलाकमान और यहाँ से सांसद सोनिया गांधी ने मैनिफेस्टो जारी करने के लिए राजस्थान को चुना है। पार्टी तैयारी में जुट गई है। कांग्रेस की छह अप्रैल के बाद ही राजनीतिक गतिविधियाँ तेज होंगी। कांग्रेस की पाँच चुनौतियाँ क्या हैं? मोदी के मुकाबले बड़े कद वाले नेता का अभाव। कांग्रेस के पास मोदी जैसा बड़ा कद रखने वाले नेता का अभाव है। भाजपा की तरह प्रचार की अग्रेसिव रणनीति नहीं होना भी कांग्रेस के लिए चुनौती बना हुआ है। कार्यकर्ताओं में ऊर्जा भरना, भाजपा के दो क्लीन स्वीप से निराश कार्यकर्ताओं में ऊर्जा भरना, भीतरघात का कट भीतरघात का खतरा, गठबंधन और दूसरी पार्टियों से कांग्रेस में शामिल हुए नेताओं को टिकट मिलने से नाराज़ धड़े को राज़ी करना और गुटबाजी को कंट्रोल में रखना, जिससे भीतरघात का खतरा टल सके। कलह रोकना व नेताओं को बराबर सक्रिय करना, गहलोत, सचिन पायलट जैसे सभी प्रभावशाली नेताओं को चुनाव प्रचार में बराबर सक्रिय करना, नेताओं के बीच आपसी कलह को भी रोकना, इससे जनता और कार्यकर्ताओं में एकजुटता का संदेश जाएगा। वोट शेयर बढ़ाना 2009 में कांग्रेस का राजस्थान वोट शेयर सैंतालीस दशमलव दो फ़ीसदी था और भाजपा का छत्तीस दशमलव छः फ़ीसदी। 2014 में कांग्रेस का वोट शेयर तीस दशमलव सात फ़ीसदी और 2019 में चौंतीस दशमलव दो फ़ीसदी रहा। भाजपा की चुनौतियाँ क्या हैं? भीतरघात का खतरा, बाड़मेर, चित्तौड़गढ़ जैसी कई सीटों पर भीतरघात रोकना भाजपा के लिए चुनौती रहेगा। इन सीटों पर भाजपा नेताओं के बीच विधानसभा चुनाव के दौरान पनपी आपसी कड़वाहट सामने आ रही है। गठबंधन के बड़े वोट बैंक में सेंध लगाना कांग्रेस के आरएलपी और सीपीआई के साथ गठबंधन करने से वोट बैंक बड़ा हो गया है। वहीं बीएपी से भी यदि गठबंधन हो जाता है तो भाजपा को एक बड़े वोट बैंक में सेंध लगाने का फॉर्मूला ढूंढना होगा। स्थानीय एंटी इनकम्बेंसी, दस सालों से लगातार एक ही पार्टी के सांसद होने से स्थानीय एंटी इनकम्बेंसी भी दिख रही है। उम्मीद के मुताबिक क्षेत्रीय विकास नहीं होने से लोग नाराज़ हैं। वहीं सांसदों की कार्यशैली को लेकर भी कार्यकर्ताओं की शिकायतें हैं। नेताओं की गुटबाजी, भाजपा में गुटबाजी अंदर खाने चल रही है। प्रदेश स्तर पर प्रभाव रखने वाली पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की सक्रियता कम दिखाई दे रही है। गुटबाजी को रोकना होगा, वोट वोट शेयर में बढ़त बनाए रखना, गठबंधन और बगावत के चलते भाजपा को वोट शेयर में सेंध लगने की आशंका है।